Hello everyone, good morning, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो अभी यहाँ पे पूरा बिल्कुल मॉर्निंग का टाइम हो रहा था, जैसे कि हम लोग तुरंत ही उठे थे अभी जस्ट। तो बस यहाँ पे जितना भी बिस्तर था वो मैं सही कर रही थी और यहाँ पे <clears throat> मेरी नानी माँ अभी बाहर जा रही हैं और ये जितना भी मतलब बिस्तर है ना, मम्मी उठ के पहले अपना जो है वो रख दी थी बिस्तर और मैं सोई थी ना तो खटिया इसलिए बाहर नहीं ले गई क्योंकि मैं नीचे सोती हूँ सामने ही और मम्मी, भाभी और मेरी जो नानी माँ है वो खटिया पे सोते हैं क्योंकि इस टाइम जिस तरह ठंडी मतलब बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है और अभी तो दिसंबर जनवरी तक इसी तरह ही बहुत ज़्यादा ठंडी रहेगा। तो हम लोग का जो पुराना वाला छप्पर वाला घर है ना तो उस पर ना बहुत ठंडी, बहुत ही ज़्यादा ठंडी लगता है। तो उधर मैं सो रही थी और फिर मम्मी बोले कि उधर मत सो, ठंडी जुकाम हो गया है, यहाँ पे आ जाओ ऐसे करके। और फिर यहाँ पे हम लोग मम्मी, भाभी और मेरी नानी माँ और मैं, तीन लोग, चार लोग यहाँ पे ही सो गए थे। और उसके बाद यहाँ पे देखिए सारा ब्रश व्रश करने के बाद थोड़ा सा चाय मैं पी ली थी और फिर उसके बाद अभी यहाँ पे मुझे सब्ज़ी बनाना है। तो प्याज कट कर ली हूँ, टमाटर कट कर ली, कर, कट कर रही हूँ, सॉरी। तो यहाँ पे ये जो टमाटर है ना, ये देसी वाला टमाटर बोलते हैं। हाँ देसी ही बोलो, जो मार्केट में मिलता है ना वो उतना खट्टा नहीं होता है। ये वाला हम लोग के गांव पे ही किए हैं एक आंटी, जो कि आप लोग पहले देखे होंगे, जो मम्मी धान काटने के लिए गई थी तो एक आंटी आंटी बैठी हुई थी, अपना जो बैल चरा रही थी, तो वही उनके यहाँ से ये आया था। और ये ये टमाटर ना बहुत ही ज़्यादा पूरा खट्टा है। जैसे कोई शादी वगैरह में जो खट्टा बनाते हैं ना टमाटर के, तो इसी को यूज़ करें ना तो बहुत मतलब सही रहेगा। इसी तरह ज़्यादा टमाटर भी खर्च नहीं होंगे, बहुत ही ज़्यादा मतलब खट्टा होता है। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए ये बड़ी हम लोग बोलते हैं, जो कि उड़द दाल से बनता है। इसको हम लोग घर पे ही बनाते हैं, ठंडी के मौसम पे ही ये बनता है बहुत ज़्यादातर, क्योंकि ठंडी के टाइम पे ही ज़्यादा धूप नहीं होता है ना, इसको ज़्यादा धूप भी नहीं चाहिए सुखाने के लिए। पहले इसको भिगो के रखते हैं उड़द दाल और फिर उसके बाद उसका छिलका अच्छे से साफ़ कर लेते हैं और फिर उसको पीस के थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा करके इस तरह डालते हैं धूप में। कपड़ा होना चाहिए, जॉर्जेट मटेरियल होना चाहिए, तो उसी पे डालते हैं और फिर ये सूख जाएगा तो फिर बन जाएगा। तो इसके लिए ज़्यादा धूप भी नहीं और जो मौसम सही नहीं होता है ना उसी तरह भी नहीं होना चाहिए। ज़्यादा धूप होता है ये फट जाता है, पूरा ख़राब हो जाता है और पूरा मौसम सही नहीं होता है, बारिश का मौसम, तो ये ना पूरा ख़राब हो जाता है, सड़ सड़ने के टाइप हो जाता है। तो इसी वजह से इसको ठंडी पे ही थोड़ा सा, जैसे हम लोग के यहाँ तो अभी नौ बजे के आसपास ही धूप निकल जाता है और चार पाँच बजे तक धूप रहता है। <clears throat> तो इसी वजह से ना अभी तो नहीं कर रहे फ़िलहाल, बहुत ठंडी है तो इसी वजह से।
और थोड़ा सा ठंडी कम हो जाएगा ना तो स्टार्ट कर देंगे जिसको जिसको बनाना होगा। तो यहाँ पे यही मैं बना रही हूँ। तो पहले मैं थोड़ा सा ऑयल डाल के ना उस पर हरी मिर्च आज यूज़ की हूँ, क्योंकि हरी मिर्च टमाटर की चटनी जिस तरह टमाटर खट्टा लग रहा है ना तो इसी वजह से मैं हरी मिर्च ही यहाँ पे यूज़ की हूँ। और अभी बस थोड़ा सा ऑयल डाल दी थी सरसों और हरी मिर्च डाल के प्याज डाली थी और थोड़ा सा लहसुन। और फिर उसके बाद यहाँ पे मैं टमाटर डाल दी हूँ और उसको थोड़ी देर उसी तरह ही भूनना है टमाटर को अच्छे से जब तक नहीं गल जाएगा तब तक। और उस नेक्स्ट साइड में देखिए थोड़ा सा ऑयल डाल के ये जो बड़ी है उसको मैं भूनने के लिए डाल दी थी और बस इसको भून लेना है। भूनने से अच्छा लगता है, भून के बिना अगर पीस के भी खाएँगे तो वो भी अच्छा लगता है। तो मैं पहले इसको भून ली हूँ। पहले मुझे भूनना था इसको, लेकिन मैं ना ध्यान पे नहीं थी हड़बड़ी से, और पहले पूरा मिर्च वगैरह सारा ऑयल में डाल दी थी इस वाले कढ़ाई पे, तो इसलिए दूसरे वाले कढ़ाई पे भून ली हूँ। और अभी यहाँ पे टमाटर अच्छे से पक चुका था और मेरी जो सब्ज़ी थी वो भी मैं डाल दी थी यहाँ पे, और सब्ज़ी पानी थोड़ा सा डाल के वो अच्छे से पूरा पक गया था। बहुत अच्छे से मैंने इसको मतलब टमाटर तो पक गया था, मसाला वगैरह सारा मैं डाल दी थी। और फिर उसके बाद अभी यहाँ पे बड़ी डाली थी और पानी डाली थी उबल के, फिर थोड़ा सा पानी थिक हो गया है। और अभी यहाँ पे देखिए मैं धनिया पत्ता डाल दी हूँ इस पर और ये बन के रेडी हो गया है। बहुत अच्छा लगता है, सिंपल से हर कोई मतलब बनाता है, चाहे किसी भी तरह आप बनाओ, किसी चीज़ पे भी डालो, सिंपल तरीके से ही बनाते हैं तो अच्छा लगता है। उसके बाद अभी ये ना <clears throat> ग्यारह या हाँ ग्यारह बजे के आसपास का क्लिप है, जो कि हम लोग को यहाँ पे कपड़ा सुखाने के लिए ना मतलब जगह थोड़ा सा नहीं हो रहा था, जैसे कि कम पड़ रहा था, तो उसी के ऊपर उसी के ऊपर डालते थे कपड़े, मतलब तार वगैरह भी लगाया हुआ है और हम लोग का बाउंड्री भी है, तो फिर भी उस पे ना कपड़ा थोड़ा सा कम हो जा रहा था सुखाने के लिए। और इसी वजह से ना भैया को बोले थे मम्मी छत पे आके ये जो तार वगैरह है ना इस तरह थोड़ा सा लकड़ी वगैरह लगा के करने के लिए, तो भैया किए थे, लेकिन वो ना गिर जाएगा ऐसे बोल के फिर भैया छोड़ दिए थे। तो फिर भी हम लोग को तो पता था कि गिरेगा, फिर भी मम्मी यहाँ पे बोली कि हल्का हल्का कपड़ा सुखाना है, ट्राई करके देखते हैं, अगर रह जाए तो अच्छी बात है। तो यहाँ पे किए थे लेकिन गिर गया था। तो उसके बाद हम लोग ना ये वाला जो खंबा टाइप है इस पे नहीं किए थे और पूरा साइड साइड पे बाँध दिए थे। मैं दिखाऊंगी थोड़ी देर बाद आप सभी को, क्योंकि साइड साइड पे जितना भी मतलब हम लोग जितना एडजस्ट हो पाएगा ना तो उसी तरह ही हम लोग बांधे थे, ताकि छोटा मोटा जो कपड़ा है बाबू का वही सुखाने के लिए। और अभी तो नीचे भी सुखाते हैं ना तो धूप उतना नहीं लगता है, तो जल्दी सूखता भी नहीं है।
थोड़ा सा लेट भी हो जाता है तो इसी वजह से ऊपर ला के छत पे सुखा देंगे तो वो पूरा अच्छे से सूख जाएगा। और सुबह मैं यहाँ पे छत पे आई थी ना तो थोड़ा सा ना बैठने में भी थोड़ा सा चुभ रहा था कंकड़ वगैरह। तो यहाँ पे तार वगैरह कपड़ा सुखाने के लिए लगाए थे तो मैं सोची कि इसके साथ झाड़ू भी लगा देती हूँ, छत पूरा अच्छा लगेगा देखने के लिए भी। क्योंकि जब भी हम लोग को खाना वगैरह भी खाना रहता है ना नहाने के बाद तो ठंडी लगता है तो छत पे भी आके हम लोग खा लेते हैं। अच्छा लगता है मतलब धूप निकला हुआ रहता है ना तो ऊपर आके।
झाड़ू मैंने लगा दिया है और ये ये जो तार है ना, ये तार जो है इसको उधर यहाँ पे बांधे हैं, देखिए। उधर जो ईंट है, ये ईंट जो है ना, इस पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे करके मैं बाँध दी हूँ। थोड़ा सा अभी नहीं खिसकेगा ये। और वो जो रॉड है, उस रॉड पे बांधे हैं और उधर वाले रॉड पे और वहाँ पे बांधी है मम्मी। ये वाला जो है ना, यहाँ पे, इस पे, उस पे बांधे हैं छोटा मोटा कपड़ा सुखाने के लिए, क्योंकि हम लोग का जो बाउंड्री है ना, उस पर बहुत ज़्यादा कपड़े हो जाते हैं। एक दिन में बहुत कपड़े धुलते हैं तो इसी वजह से ये लगा दिए हैं, इससे इजी हो जाएगा। और मैंने पूरा अच्छे से साफ़ कर दिया है। छत पूरा साफ़ हो गया है अच्छे से। हाँ, पूरा अच्छे से साफ़ हो गया है, उधर भी उधर भी साफ़ कर दिया है, यहाँ पे भी, और उधर साइड भी साफ़ कर दी हूँ। बस। और अभी ना इवनिंग का टाइम हो रहा है <clears throat> और मुझे खाना बनाना है अभी। तो यहाँ पे देखिए, ये प्याज लहसुन जो भी कट करना था वो कट कर ली हूँ। और यहाँ पे ये आलू कट की हूँ और चने हैं, जो मटर मटर चना है सूखा वाला, तो उसी को मैं रखी हूँ, बॉईल नहीं की हूँ, उसको अभी बनाना है। ये रेसिपी मैं कल कल शेयर करूँगी, कल के ब्लॉग में। तो और एक बात बोलना चाहूँगी, मैंने ना अपना जो बाल है वो थोड़ा बहुत साइज़ करा लिए हैं, थोड़े से देखिए यहाँ से थोड़ा सा ना ज़्यादा झड़ रहा था तो इसी वजह से साइज़ करा लिए हैं। और अभी सबसे मेन बात, टमाटर घर पे नहीं है ना, तो इसी वजह से ना मैं वेट की हूँ, सब्जी नहीं बना है अभी, टमाटर नहीं है तो इसीलिए वेट कर रही हूँ। अभी तक बिल्कुल भी सब्जी नहीं बना है ना कुछ। चढ़ाई थी यहाँ पे कढ़ाई और अभी बंद कर दी हूँ, पता नहीं टमाटर मिलेगा तो अभी फिर बनाऊँगी और नहीं मिलेगा तो वेट करूँगी। तो बस आज का ब्लॉग भी यहीं पे एंड कर रही हूँ, फिर मिलेंगे कल और एक ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you, thanks for watching, bye.